एक बार की बात है, एक गाव में एक बैल रहता था, जिसको घूमना बहुत पसंद था। वह घूमता घूमता, जंगल में जा पहुचा, लेकिन आते समय वह गाव का रास्ता भूल गया। वह चलता हुआ, एक तालाब के पास पहुचा, तालाब पर उसने पानी पिया, और वहां की हरी हरी घास खाए, जिसको खा कर वह बहुत खुश हुआ, और उपर मुँँ करके चिल्लाने लगा। उसी समय जंगल का राजा शेर तालाब की ओर पानी पिने आ रहा था। जब शेर ने बैल की भयानक आवाज सुनी तो उसने सोचा, जरूर जंगल में कोई खतरनाक जानवर आ गया है। इसलिए शेर बिना पानी पिये ही अपनी गुफा की तरफ भागने लगा। शेर को इस तरह डर कर भागते हुए दो सियार ने देख लिया। वह शेर के मंत्री बनना चाहते थे। दोनों सियार ने सोचा यही सही समय है शेर का भरोसा जितने का। फिर दोनों सियार शेर की गुफा में गए और बोले हमने आपको डर कर गुफा की ओर आते हुए देख आ सकते हैं? शेर की आग्या से दोनों सियार बैल को अपने साथ लेकर आ गये और शेर से मिलाया. कुछ समय बाद शेर और बैल बहुती अच्छे मित्र बन गये. शेर ने बैल को अपना सलाहकार रख लिया. यह बात जानकर दोनों सियार उनकी दोस्ती से जलने लगे क्योंकि उन्होंने जो मंत्री बनने का सपना देखा था, वह भी पूरा नहीं हुआ. दोनों सियार ने तरकीब निकाली और शेर के पास गए. वह शेर से बोले, बैल आपसे केवल मित्रता का दिखावा करता है. लेकिन हमने उसके मुझ से सुना है, वह आपको अपने दोनों बड़े स इंगो से मार कर जंगल का राजा बनना चाहता है. पहले तो शेर ने विश्वास नहीं किया, लेकिन उसको ऐसा लगने लगा. दोनों सियार इसके बाद बैल के पास गए. वह बैल से बोले, शेर तुमसे केवल मित्रता का दिखावा करता है. मौका मिलने पर, वह तुमको मा पास जाकर बोले कि बैल आपको मारने के लिए आ रहा है. बैल को गुस्से में आता देख, शेर ने सियार की बात सच समझी और बैल पर हमला कर दिया. बैल ने भी शेर पर हमला किया और दोनों आपस में लड़ने लगे. अंत में शेर ने बैल को मार दिया और दोनों सियारो को अपना मंत्री बना लिया कहानी से सीख इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों के कहने पर अपनी मित्रता पर शक नहीं करना चाहिए क्योंकि अच्छे मित्र बड़ी मुश्किल से मिलते है